आज एक बार फिर से पूरे देश में इस बात की चर्चा होने लगी कि CAA लागू होने वाला है। खबर ये मिली कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संबोधित करने वाले हैं और उसके बाद हर किसी के मन में सवाल उठने लगा कि CAA से आखिर आम आदमी की जिंदगी कैसे बदल जाने वाली है। इसीलिए आज इस वीडियो को आप आखिर तक इत्मीनान से जरूर देखिएगा, क्योंकि आज आपके वो तमाम सवाल जो CAA से जुड़े हुए हैं उन सभी सवालों का जवाब मैं इस वीडियो में देने वाली हूं। अब सबसे बड़ा सवाल ये कि आखिर CAA है क्या? नागरिकता संशोधन कानून, जिसे केंद्र सरकार ने साल 2019 का वो वक्त था जब संसद में पास किया था। अब इस बिल का उद्देश्य पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आए छह समुदायों, जिसमें हिंदू, ईसाई, सिख, जैन, बौद्ध और पारसी शामिल हैं, इनके शरणार्थियों को भारत की नागरिकता देना है। वैसे इस बिल में मुस्लिम समुदाय को शामिल नहीं किया गया और इसी मुद्दे पर जो राजनीतिक पार्टियां थी उनकी तरफ से जबरदस्त विरोध किया जाता रहा है समय-समय पर। अब मैं आपको ये बता दूं कि तीन साल पहले जब संसद में ये संशोधन कानून पास हुआ था तो इस पर पूरे देश में एक तीखी प्रतिक्रिया और विरोध भी देखने को मिला था। सियासी पार्टियों ने भी इसका विरोध किया, लेकिन सरकार ने इसे लेकर न केवल स्थिति स्पष्ट की बल्कि इस कानून को लेकर जवाब भी दिए हैं। अब हम ये जानते हैं कि आखिर ये बिल और इसे लेकर सरकार का क्या कहना रहा है और कैसे ये इस चुनाव से पहले लागू होने वाला है, ये भी तय है। सवाल अब आपके मन में जरूर ये होगा कि आखिर नागरिकता संशोधन कानून है क्या, ये मैं आपको बताती हूँ। ये कानून किसी को भी नागरिकता से वंचित नहीं करता है, ये किसी को नागरिकता बल्कि देता है और ये केवल उन लोगों की श्रेणी को संशोधित करता है जो नागरिकता के लिए खासतौर पर आवेदन कर सकते हैं। अब ऐसा उन्हें आवेदन यानी जो आवेदन करने वाले हैं उन्हें अवैध प्रवासी की परिभाषा से छूट देकर करता है। कोई भी व्यक्ति जो कि हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी या ईसाई समुदाय से ताल्लुक रखता हो और अफगानिस्तान, बांग्लादेश या पाकिस्तान से हो, जो कि भारत में 31 दिसंबर 2014 को या इससे पहले प्रवेश कर चुका हो और जिसे केंद्र सरकार के द्वारा पासपोर्ट अधिनियम 1920 की धारा 3 की उपधारा 2 के खंड स या विदेशी अधिनियम 1946 के प्रावधानों के आवेदन या उसके ही अंतर्गत किसी भी नियम या आदेश के तहत छूट दी गई हो। अब मैं आपको यह भी बता दूं कि इस छूट के लिए कानूनी ढांचा 2015 में गृह मंत्रालय की तरफ से जारी दो अधिसूचनाओं में पाया जाता है। वो क्या है ये भी मैं आपको बताती हूं। सबसे पहले ये जानिए कि चार जो अधिसूचना केवल उन्हीं लोगों को छूट देती है जो हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी या ईसाई हैं। अब अफगानिस्तान, बांग्लादेश या पाकिस्तान से हैं और अगर वो भारत में 31 दिसंबर 2014 से पहले धार्मिक उत्पीड़न की आशंका से भारत में प्रवेश कर गए थे तो ये उनके लिए है।
अब एक सवाल आपके मन में जरूर इसके बाद ये होगा कि आखिर नागरिकता कानून जो है वो करता क्या है, ये मैं आपको बताती हूँ। ये कानून उन्हें खुद ब खुद नागरिकता नहीं देता, बस उन्हें इसके आवेदन के लिए योग्य बना देता है। इसका मतलब ये कि उन्हें दिखाना होगा कि वो भारत में पाँच साल रह चुके हैं। साबित ये भी करना होगा कि वो भारत में 31 दिसंबर 2014 से पहले आए थे। अब साबित इसमें यह भी करना होता है कि वो अपने देश से धार्मिक उत्पीड़न के कारण ही भागकर अपने देशों से वो यहाँ आ गए थे। अब उन भाषाओं को भी वो बोलते हैं जो संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल है और नागरिक कानून 1955 की तीसरी सूची की जो अनिवार्यताएं हैं उनको पूरा करता हो। इसी के जरिए वो आवेदन के पात्र हो सकते हैं। उसके बाद ये भारत सरकार पर होगा कि वो उन्हें नागरिकता दे या फिर नहीं, ये भारत सरकार तय करता है। अब एक सवाल आपके मन में जरूर होगा कि शरणार्थियों को आखिर वीजा भारत की तरफ से कैसे जारी किया जाता है। जो शरणार्थी पात्रता नहीं रखते, यानी कि धर्म के बगैर भी, वो भारत को जो शरणार्थी नीति के साथ सुरक्षित रहते रहेंगे। अब आपको मैं बता दूं कि शरणार्थियों को भारत में रहने के लिए लंबी अवधि के स्टे वीजा जारी किए जाते हैं। अब आपको ये भी जान लेना चाहिए कि यूएन रिफ्यूजी एजेंसी के अनुसार भारत में म्यांमार यानी कि बर्मा, श्रीलंका, अफगानिस्तान, इस तरह के देशों के बहुत सारे ऐसे शरणार्थी हैं जो आराम से रह रहे हैं। सरकार का कहना यह है कि ये कानून मुस्लिम शरणार्थियों को कवर नहीं करता, क्योंकि हमारी स्थिति ये है कि जब हालत उनके लिए सुरक्षित हो जाएगी तब शरणार्थी अपने घर वापस लौट सकते हैं और लौट जाना चाहिए, ये भी इसमें कहा जाता है। अब एक और बड़ा सवाल ये भी है कि भारत शरणार्थियों को वीजा आखिर देता कैसे है, तो ये भी जान लीजिए। भारत की हमेशा की नीति गैर समावेश की थी, इस सरकार के होने से बहुत पहले से ही। कुछ देश विशेष तौर पर संवैधानिक तौर पर इस्लामी राष्ट्र हैं। अब वहां का जो आधिकारिक धर्म है वो इस्लाम है, जबकि कुछ मुस्लिम भागकर भारत में आते हैं। वो अपने देशों में जुल्म और अत्याचार के हालत के चलते वहां से भागकर भारत आ जाते हैं। अब इस बात का कोई मतलब नहीं बनता कि उन्हें नीति दृष्टिकोण के अनुसार न्यूट्रलाइज कर दिया जाए। अब एक सवाल यह भी है कि गैर मुस्लिम शरणार्थियों के लिए आखिर दिक्कतें क्या हैं। गैर मुस्लिमों के लिए पड़ोसी देशों में संवैधानिक तौर पर दिक्कतें हैं। उन्हें लेकर एक ऐसा दृष्टिकोण है कि उनके साथ वहां ऐसे अत्याचार होते हैं मानो वो वहां रहने के लायक ही ना हो। अब इसीलिए जो गैर मुस्लिमों के लिए एमनेस्टी का मतलब बनता है, जबकि मुस्लिमों को अलग-अलग केस के तौर पर यहाँ पर लिया जाता है। अब उदाहरण के तौर पर जैसा हमने सीरिया, अफगानिस्तान, इस तरह के कई सारे देशों से आने वाले मुस्लिमों के लिए किया भी है।
एक बड़ा सवाल ये कि रोहिंग्या मामले को सरकार किस तरह से ले रही है, तो ये भी जानिए कि बर्मा की स्थिति ये है कि रोहिंग्या वास्तविक तौर पर अविभाजित भारत के समय भारत आए थे, तब जबकि ब्रिटेन ने बर्मा पर कब्जा कर लिया। अब इसीलिए बर्मा उन्हें अपने जातीय ग्रुप और योग्य नागरिकता में नहीं रखते हैं। भारत इस विवाद में फंसा हुआ है कि अगर भारत रोहिंग्या को भारत में न्यूट्राइज का अधिकार दे देता है तो ये बर्मा के साथ-साथ हमारे नाजुक विवाद को अपसेट कर सकता है। भारत में रोहिंग्या को शरणार्थी प्रोटेक्शन और साथ ही लॉन्ग टर्म वीजा मिला हुआ है, लेकिन वो भी अभी नागरिकता के योग्य नहीं होंगे। अब सवाल ये भी है कि क्या ये कानून मुस्लिमों के खिलाफ है, जिस पर राजनीति भी बहुत हुई है। अब सरकार का पक्ष ये रहा है कि ये कानून मुस्लिमों के खिलाफ बिल्कुल भी नहीं है। जो भी शख्स भारत में है क्योंकि वो अत्याचार के चलते यहाँ पर आया है, उससे वापस उसी जगह भेजा जाएगा। इसका मतलब ये भी है कि नहीं माना जाएगा कि वो कभी यहाँ नागरिकता के योग्य होंगे। अब इसका मतलब ये भी है कि वो लोग जिन्हें अत्याचार स्थायी है उन्हें सुरक्षा दी जाएगी। अब हमारी नीति और गैर समावेश की यहाँ पर जारी रहेगी। अलबत्ता अगर चीज़ें अगर अगले 50 सालों के जरिए देखा जाए शरणार्थियों के लिए बेहतर नहीं होती हैं तो हमें अतिरिक्त तटस्थ संविधान के कानून की तरह उनकी सुरक्षा को बढ़ाने की ज़रूरत होगी। लेकिन फिलहाल मैं आपको बता दूं कि ये इस सरकार की नीति तो नहीं दिखाई देती है। ये तमाम वो ऐसे सवाल हैं जो CAA नागरिकता संशोधन कानून को लेकर आपके मन में जरूर होंगे और इन तमाम सवालों के जवाब आज इस वीडियो में हमने आपको दे दिए हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके जरूर बताइए।